नमस्कार। आज हम विश, जिस विषय पर चर्चा कर रहे हैं वो है समझौतावादी विचारक जॉन लॉक। जैसा कि हम जानते हैं कि सामाजिक सिद्धांत के प्रतिपादकों में हॉब्स, लॉक और रूसो, इन तीनों का नाम विशेषतः और प्रमुखतः लिया जाता है। इन तीनों ही विचारकों ने सामाजिक समझौते सिद्धांत की अपनी अपनी स्पष्ट रूपरेखा प्रस्तुत की। हॉब्स ने मानवीय स्वभाव अलग बताया, जॉन लॉक ने अलग और रूसो ने अलग। आज हम चर्चा करते हैं जॉन लॉक की। उदारवाद के आधार स्तंभ के रूप में जॉन लॉक का नाम विशेष रूप से लिया जाता है। उदारवाद व्यक्ति की स्वतंत्रता पर बल देते हुए जॉन लॉक ने अपने सामाजिक समझौते के सिद्धांत का प्रतिपादन किया। लॉक व्यक्तिगत स्वतंत्रता की रक्षा के लिए इतना अधिक जागरूक था कि उसने व्यक्ति को शासन के विरुद्ध क्रांति करने का अधिकार प्रदान कर दिया और इसी कारण उसे मानवीय स्वतंत्रता का प्रहरी भी कहा जाता है। विभिन्न पाश्चात्य विद्वानों ने जॉन लॉक के संदर्भ में कहा है कि उदारवाद की जो आत्मा है वो जॉन लॉक के विचारों में देखने को मिलती है। अब हम देखते हैं जॉन लॉक की रचनाएँ। लॉक ने विभिन्न प्रकार से संबंधित ग्रंथ लिखे जिनमें राजनीतिक शास्त्र, अर्थशास्त्र, धर्मशास्त्र, शिक्षा, दर्शन, विज्ञान आदि विषयों पर प्रकाश डाला। सामान्यतः उसके कुछ विशेष जो ग्रंथ हैं वो बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हुए, जिसमें सबसे पहला है मनुष्य स्वभाव के संबंध में निबंध, शासन पर दो निबंध, सही सहिष्णुता पर पहला पत्र, सहिष्णुता पर दूसरा पत्र, सहिष्णुता पर तीसरा पत्र। और कैरोलिना के संविधान के संदर्भ में भी उसने कैरोलिना का मौलिक संविधान नामक एक ग्रंथ की रचना की। अब हम बात करते हैं जॉन लॉक की अध्ययन पद्धति की। जहाँ हॉब्स की पद्धति दार्शनिक, तार्किक और चिंतनात्मक थी, वहीं लॉक की पद्धति अनुभववादी और विवेकवादी थी। उसने पहली बार ये स्वीकार किया कि अनुभव ही ज्ञान का स्रोत है। अनुभव के बिना व्यक्ति अपने जीवन में आगे नहीं बढ़ सकता और ना ही वो अनुभव के बिना किसी प्रकार के ज्ञान की कल्पना कर सकता है। उसने यहाँ तक कहा कि जब मनुष्य जन्म लेता है तो उसका जो मस्तिष्क है कोरे कागज़ के समान होता है। उसके मस्तिष्क में जो विचार आते हैं वो उसे धीरे धीरे अनुभव से प्राप्त होते हैं और ये जो विचार हैं वो उसकी संवेदना और प्रत्यक्ष बोध के द्वारा मनुष्य अपने विचारों में लाता है।
इस प्रकार जो लॉक की पद्धति थी, अध्ययन पद्धति थी, वह अनुभववाद पर आधारित थी, जो अनुभव को ही ज्ञान का स्रोत मानता है और ज्ञान को हमेशा विवेक मूलक मानता है। अब हम बात करते हैं जॉन लॉक के सामाजिक समझौते सिद्धांत की। हॉब्स के समान ही लॉक ने भी सामाजिक समझौते सिद्धांत का प्रतिपादन किया। उसने सबसे पहले अपने मानव स्वभाव की अवधारणा को स्पष्ट करते हुए कहा कि मनुष्य बुद्धिमान और विवेकशील प्राणी है। वह अपनी बुद्धि और विवेक से नैतिक व्यवस्था की स्थापना करता है, उसकी सत्ता को स्वीकार करता है और उसके अनुसार कार्य करना अपना कर्तव्य समझता है। और इसके साथ साथ मनुष्य एक सामाजिक प्राणी भी है जो परस्पर सहयोग, प्रेम, दया और सद्भावना के आधार पर एक दूसरे के साथ कार्य करते हुए अपने जीवन को व्यतीत करते हैं। इस प्रकार लॉक ने मानवीय जीवन के सकारात्मक पक्ष पर बल देते हुए मनुष्य को बुद्धिमान और विचारवान प्राणी होना बताया है। अब लॉक की प्राकृतिक अवस्था हॉब्स से बिल्कुल भिन्न थी। हॉब्स ने जब अपनी प्राकृतिक अवस्था को पार्श्विक प्रवृत्तियों से युक्त बताया था, वहीं लॉक की प्राकृतिक अवस्था में सभी मनुष्य समान थे, क्योंकि सभी मनुष्य सृष्टि के द्वारा रचित थे और सभी मनुष्य विवेकशील थे। उसकी प्राकृतिक अवस्था शांति और पारस्परिक सद्भावना पर आधारित थी। सभी व्यक्ति समान और स्वतंत्र माने जाते थे। कोई भी व्यक्ति किसी भी व्यक्ति को हानि नहीं पहुंचाता था। समाज के द्वारा और प्रकृति के द्वारा जो भी लाभ मिलते थे वह सबको समान रूप से प्राप्त होते थे। कोई व्यक्ति किसी के भी अधीन नहीं था। प्राकृतिक अवस्था में लोग पूर्णतः स्वतंत्र थे, लेकिन उसकी स्वतंत्रता स्वेच्छाचारिता नहीं थी। प्राकृतिक नियमों के द्वारा उस पर नियंत्रण रखा गया था। लॉक पहला ऐसा विद्वान था जिसने प्राकृतिक नियमों की व्याख्या की थी और व्यक्ति के कुछ अधिकार बताए थे, जिसमें जीवन का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार और संपत्ति का अधिकार भी था। लॉक का मानना था कि बुद्धि पर आधारित जो नैतिक नियम है वो ही प्राकृतिक नियम है और उन प्राकृतिक नियमों के द्वारा ही व्यक्ति एक संप्रभु सत्ता के आदेशों की पालन करता है। यद्यपि प्राकृतिक अवस्था का विवेचन करने के साथ साथ लॉक ने प्राकृतिक अवस्था की कुछ असुविधाओं पर भी बल दिया, असुविधाएँ बताई जिसके कारण व्यक्ति मजबूर होकर सामाजिक समझौता करने के लिए तैयार हुआ। लॉक ने ये माना कि प्राकृतिक अवस्था उसकी स्वर्णिम अवस्था थी, क्योंकि वह मानता था कि आप दूसरों के प्रति भी वही बर्ताव करो, बर्ताव कीजिए जिसकी दूसरों से आपको स्वयं को उम्मीद है।
यद्यपि इसके बावजूद उसकी प्राकृतिक अवस्था स्वर्णिम अवस्था थी, उसके बावजूद उसके अंतर्गत कुछ असुविधाएँ थी और इन्हीं असुविधाओं के कारण व्यक्ति सामाजिक समझौता करने के लिए तैयार हुआ। पहली असुविधा क्या थी कि कोई ऐसी निश्चित प्रकट व सर्वसम्मत विधि नहीं थी जिसके द्वारा उचित, अनुचित तथा मतभेदों का निर्णय किया जा सके। दूसरी घटना ये थी कि इन निर्णयों को क्रियान्वित करने के लिए प्राकृतिक दशा में कोई साधन या संस्था नहीं थी, मतलब एक संप्रभु संस्था का अभाव था। तीसरी घटना इसमें ये थी, व्यक्ति को न्याय और दंड देने का अधिकार होता था, अर्थात दंड देने वाली कोई निष्पक्ष सत्ता इसके अंतर्गत नहीं थी। अब सामाजिक समझौते के द्वारा लोक ने राज्य की उत्पत्ति को प्रस्तुत किया। अपनी प्राकृतिक अवस्था की उपयुक्त असुविधाओं को दूर करने के लिए व्यक्ति आपस में एक समझौता करते हैं और वही सामाजिक समझौता कहलाता है। इस समझौते के अंतर्गत सभी व्यक्ति अपने प्राकृतिक अधिकार जो उन्हें प्राकृतिक अवस्था में प्राप्त थे वो प्रदान नहीं करते। इस, इसके अतिरिक्त तो जितनी भी शक्ति है वह शासन को प्रदान कर देते हैं, जिससे शासन की स्थापना होती है और शासन जो है एक साधन के रूप में राजनीतिक समाज के उद्देश्य की पूर्ति करता है। अब हम देखें तो इसके द्वारा जो राज्य उत्पन्न हुआ उसकी कुछ विशेषताएं भी लोक ने बताई। लोक ने पहली विशेषता ये बताई कि सामाजिक समझौते के आधार पर जिस राज्य की स्थापना की गई उसके द्वारा अपने ग्रंथों में उसने स्पष्ट लिखा कि ये जो राज्य है वो सहमति पर आधारित था, राज्य जन कल्याण का एक साधन था, सीमित और मर्यादित राज्य था, वैधानिक राज्य था और निषेधात्मक राज्य था। इस प्रकार लॉक ने अपने सामाजिक समझौते सिद्धांत का प्रतिपादन किया। लॉक पहला ऐसा विचारक था जिसने प्राकृतिक अधिकार और व्यक्तिगत संपत्ति के संबंध में भी अपने विचारों को व्यक्त किया। लॉक व्यक्तिगत स्वतंत्रता का इतना प्रबल समर्थक था कि उसका मानना था कि व्यक्ति के हित या कल्याण के विरुद्ध राज्य कोई कार्य करता है तो व्यक्ति को यह अधिकार है कि वह उसकी आदेशों की अवज्ञा कर सके। इसी कारण लॉक को उदारवाद और व्यक्तिवाद का समर्थक भी माना जाता है।